नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 16 मई 2022। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले एक्सप्लेन पेज पे देखो, ये दिया हुआ है कि कैसे हम इस इतनी ज़्यादा हीट में खुद को प्रोटेक्ट करके रख सकते हैं, क्योंकि रिसेंटली आपको पता है राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र ऐसे कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पर हीट वेव लगातार बन रही है और डॉक्टर्स हैं वो इस तरीके से पेशेंट्स को ट्रीट कर रहे हैं जो कि हीट एग्जॉशन का सामना कर रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा ही गर्मी से परेशान है। तो भाई बात ऐसी है कि हीट रिलेटेड इलनेस क्या होती है। देखो, हीट की वजह से मान लो कि हमें अचानक से लेथार्जिक फील होने लग जाए, ठीक है, घर से बाहर निकले तो उसके बाद में अचानक से टेम्परेचर राइज होने की वजह से प्रॉब्लम हो जाए, या फिर टेम्परेचर बॉडी का 104 डिग्री फ़ारेनहाइट से भी ज़्यादा हो जाए, ऑर्गन डैमेज हो सकते हैं, न्यूरोलॉजिकल डिसफंक्शन हो जाता है, बिल्कुल एकदम ढीलापन सा आ जाता है बॉडी में, ठीक है। तो ऐसे में खुद को वेल हाइड्रेटेड रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसका मतलब हमारी बॉडी में पानी की क्वांटिटी मेंटेन रहना ज़रूरी है, जिसके लिए शिकंजी, that means नींबू पानी जो हम बोलते हैं, वो अच्छा खासा क्वांटिटी में पीते रहना चाहिए। मतलब नॉर्मल डेली लाइफ की बेसिस की बातें बताई जा रही है इस आर्टिकल में, ठीक है ना। तो इस आर्टिकल में बस यही ध्यान रखना, खुद से रिलेटेड ही चीज़ें, इतना कुछ है नहीं। इसी से आगे अगर देखिए एक बार खुद से देख लोगे ईजी रहेगा। आगे चलता है। बाकी एक चीज़ ध्यान रखने वाली है कि एक हेल्दी यंग मैन को, यंग पर्सन को कितना पानी पीना चाहिए, 2.5 से 3 लीटर पर डे। मान लो कि आप डे आउट पे जाते हो, बाहर निकलते हो काम करने के लिए, तो आधा से 1 लीटर और ज़्यादा पी लो, बाकी इससे ज़्यादा नहीं कि कहीं पानी लगातार पीते रहो, क्योंकि इस तरीके की बातें चल रही है कि भाई हर 20 मिनट में पानी पीते रहो। भाई ज़्यादा पानी पियोगे तो किडनी पे लोड चला जाएगा ज़्यादा, और ज़्यादा किडनी पे लोड चला गया तो किडनी पे साइड इफ़ेक्ट्स आ सकते हैं। तो लिमिटेड मैनर में, हाँ, शिकंजी पियो, दिन में 2 से 3 गिलास शिकंजी पी सकते हो आप आराम से, और बाकी टोटल इंटेक पानी का 2.5 से 3 लीटर या मैक्सिमम 3.5 लीटर, इससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, ठीक है। आगे चलता है। फिर देखो एक आर्टिकल है Devsahayam Pillai से रिलेटेड। अभी भी recently Vatican City, that means आपको पता है इटली में, इटली वाले एरिया में लोकेटेड है वेटिकन सिटी। तो वहाँ पर अभी आ, वहाँ पर पूरा कैथोलिक चर्च का चलता ही है रूल, ओके। तो वहाँ पर Devsahayam Pillai को सेंट का दर्जा दे दिया गया है कि संत Devsahayam Pillai, पिल्लई नाम तो हटा दिया। अब ये इनके पीछे हिस्ट्री क्या है, हिस्ट्री कुछ ऐसी है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि इनका जन्म होता है 23 अप्रैल 1712 को। जगह का नाम है नाट्टालम विलेज, कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट, तमिलनाडु में, ठीक है। वहाँ पर इनका जन्म होता है। तो शुरुआत में तो ये मार्तंड वर्मा त्रावणकोर के जो किंग थे उनके कोर्ट में थे। फिर उसके बाद में डच जो नेवल कमांडर्स थे, डच का मतलब हो गया डेनमार्क के जो लोग आए थे इंडिया पर रूल करने के लिए, राइट, तो उनके उनके मिशनरीज़ के कांटेक्ट में आए। तो इन्होंने फिर बाद में अपनी खुद की फेद, हिंदू थे जन्म से, अपनी फेथ छोड़ करके फिर ज्वाइन कर लिया इन्होंने क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी, ठीक है, 1745 में।
उसके बाद में इनका नाम पड़ गया था लाजारुस, ठीक है। लाजारुस का मतलब गॉड इज़ माई हेल्प, इसका मतलब इनका कन्वर्जन हो गया एक तरीके से। और उस कन्वर्जन के बाद में ये लगातार इन्होंने क्रिश्चियनिटी को प्रमोट किया और प्रमोशन में चाहे कितना ही इनको समाज में आ, मतलब कहते हैं ना कि एक बहुत ज़्यादा चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, बट उसके बावजूद भी ये कंटिन्यू करते रहे अपनी क्रिश्चियनिटी के प्रमोशन को। इन्होंने ज़्यादा फोकस किस पे किया? इक्वालिटी को प्रमोट करने के लिए। बोले चाहे कास्ट की बेसिस पे, धर्म के नाम पर कितना ही कोई डिफरेंस हो लोगों के बीच में, इक्वालिटी प्रमोट करने की बात की। साथ में इस इक्वालिटी को प्रमोट करने के चलते इनको बहुत सारे चैलेंजेस का भी सामना करना पड़ा। जैसे कि एक बार इनको अरेस्ट भी कर लिया था 1749 में अपर क्लास के लोगों के द्वारा कि भाई आप लोअर क्ला कास्ट के जो लोग हैं उन लोगों को बहुत ज़्यादा भड़का रहे हो हमारे ख़िलाफ़ में, तो इस तरीके से इनके ख़िलाफ़ में कार्रवाई भी हुई थी। फिर देखा जाए तो जनवरी 14 1752 में देव सहाय को मार दिया गया था, ठीक है, अल्लाह मोजी फॉरेस्ट वाले एरिया में, ठीक है। तो अब देखो उसी टाइम से फिर क्रिश्चियनिटी में इनको मार्टीर भी डिक्लेयर कर दिया। मार्टीर का मतलब इनको शहीद बोल दिया गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। फिर अभी आप देखो इनके जो रिमेन्स हैं, ठीक है, जो बॉडी जब डेथ हो गई थी उसके बाद में जो इनकी शरीर के जो बचे हुए हिस्से हैं वो मतलब जो रिमेन्स हैं वो बेसिकली अभी कहाँ पर है? Saint Francis Xavier Cathedral in Kottar नग नगर चिरोली, ठीक है, नगर कोइल, यहाँ वाले एरिया में, यहाँ पे ये चर्च है, यहाँ पर अभी भी इनके रिमेन्स हैं, ठीक है। और अभी देखा जाए तो फरवरी 2020 में इनकी इस चीज़ को रिकॉग्नाइज़ कर लिया गया था अच्छे से क्रिश्चियनिटी में कि हाँ जी वाकई में इन्होंने कितनी हार्डशिप का सामना किया था क्रिश्चियनिटी को प्रमोट करने के लिए। और 15 मई 2020 की फ़ाइनल डेट फिक्स कर दी गई थी कि इसी दिन हम इनको सेंट डिक्लेयर कर देंगे। तो अभी इनका नाम क्या हो गया? ब्लेस्ड देव सहायम, ठीक है। तो ये थोड़ी सी स्टोरी है इनकी, ये ध्यान रखना आप, ठीक है जी। आगे चलते हैं। फिर नेक्स्ट है the impact of price volatility, कि प्राइस में जो वेरिएशन आ रहे हैं उसका क्या असर है। तो इसके लिए हम ऑलरेडी बहुत बार डिस्कशन कर चुके हैं पहले, बट अभी हमारा जो कॉन्टेक्स्ट है वो कुछ ऐसा है कि 2014 से लेके 2022 के बीच में क्या वेरिएशन देखने को हमें मिले हैं। क्योंकि 2014 में आपको पता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का फर्स्ट टेन्योर स्टार्ट हो गया था, तो इसलिए गवर्नमेंट को गवर्नमेंट से एनालाइज किया जा रहा है। तो ऐसे में पाम ऑयल की प्राइसेस 2014 से 2022 के बीच में लगभग 2.3 गुना बढ़ चुकी हैं। अगर सनफ्लावर ऑयल की बात करें तो वो लगभग 2.1 गुना ज़्यादा हो चुकी हैं। सोयाबीन की बात करें तो 2.2 गुना ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। बट यहाँ पर इस आर्टिकल में ये बताया जा रहा है कि ये जो महंगाई है ना, ये कोई पिछले पूरे ये जो पूरा टेन्योर निकला है सात साल का, आठ साल का, इसमें नहीं बढ़ी है। ये बढ़ने का ट्रेंड पिछले तीन सालों में ज़्यादा देखने को मिला है, जब से सेकंड टेन्योर स्टार्ट हुआ है नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट का। इसमें क्या क्या कारण रहे हैं वो देखते हैं। सबसे पहला तो हम क्या है, पाम ऑयल ख़रीदते हैं इंडोनेशिया मलेशिया से, सोयाबीन हमारे पास सप्लाई होती है अर्जेंटीना ब्राज़ील से, सनफ्लावर की बात करें तो यूक्रेन रशिया से। तो बोला ये तीनों मिलकर के बहुत सस्ते मिल रहे थे हमें, कब तक, 2019 तक। बट बैक टू बैक ऐसे सिचुएशन क्रिएट हो गई जिसकी वजह से महंगाई बढ़ गई, ठीक है। और अगर देखे जाए तो पाम ऑयल, सनफ्लावर ऑयल और ये जो आ, सोयाबीन है, ये तीनों चीज़ें बहुत ज़्यादा महंगी हुई है अभी रिसेंटली, ठीक है। इसके पीछे एनवायरनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, क्लाइमेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। आपको पता है कि जो वेजिटेबल ऑयल होता है उसको हाइड्रोजन के साथ प्रोसेस कर दिया जाता है ना, तो उसको वो दिखने में देसी घी जैसा दिखता है, जिसको हम वनस्पति घी बोलते हैं जिसको, है ना, तो वो भी अपने आप ही महंगा हो गया, ठीक है। तो इसके पीछे क्या कारण है वो देखते हैं। देखो सबसे पहली चीज़ तो ये हो गई, यहाँ पर आप देखो सीधा हम टू द पॉइंट ही बात करेंगे कि अभी रिसेंटली क्या क्या डेवलपमेंट्स हुए हैं, जिसमें आप देखो कि एक तो आ, लगातार सूखा पड़ना, यूक्रेन में ड्रॉट्स पड़े थे 2020 में, तो सबसे पहला तो ये हो गया था गड़बड़। दूसरा कोविड नाइन्टीन की वजह से शॉर्टेज आ गई थी, ठीक है, सप्लाई चेन में। तीसरा मलेशिया और इंडोनेशिया में जो पाम ऑयल प्रोडक्शन है वो रिड्यूस हो गया, जिसकी वजह से इंडोनेशिया ने पाम एक्सपोर्ट रोक दिया। चौथा, यूक्रेन और रशिया के बीच में लड़ाई हो गई, जिसकी वजह से जो सप्लाई होनी चाहिए थी वो सप्लाई नहीं हो पा रही है। सो ओवरऑल हम देख सकते हैं कि बैक टू बैक इतने इश्यूज आ गए जिसकी वजह से हमें जो सप्लाई मिल रही थी इंटरनेशनल मार्केट से वो सप्लाई एकदम से रुक गई। फिर इसके आगे सवाल ये आता है कि महंगाई क्या सिर्फ एडिबल ऑयल में ही बढ़ी है, कुछ और भी? तो देखो एक तो होता है कि अचानक से महंगाई का राइज होना, और एक होता है, एक तो होता है एब्रप्ट, एक होता है ग्रेजुअल। तो रिसेंट अगर हम देखें ना तो एडिबल ऑयल में महंगाई जो बढ़ी है वो है एब्रप्ट, अचानक से महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, ठीक है। यहाँ पर जैसे आप देख सकते हो अराउंड ट्वेंटी, मोर देन ट्वेंटी परसेंट महंगाई बढ़ चुकी है, थर्टी थ्री रुपीज़ बढ़ चुके हैं एवरेज अगर देखा जाए तो। तो ये बहुत महंगा हो जाता है अपने आप में। पिछले तीन सालों में आप देखो यहाँ पे कि रिटेल प्राइस जो है एडिबल ऑयल की वो एनुअली साढ़े बारह रुपये पर किलोग्राम के हिसाब से बढ़ी है, ठीक है ना, अगर वनस्पति की हम बात करें तो। सो ऐसे में महंगाई बढ़ना बेकार नहीं है, अचानक से बढ़ना बेकार है। और दूसरी तरफ हम देखें तो आत्मनिर्भर अभियान जो हमने शुरू करा है अभी कि हम सेल्फ रिलायंट होना चाहते हैं। तो उसके पीछे हमें थोड़ा समझना होगा कि क्या है ये पूरा सिनेरियो। तो हमारे यहाँ पर लगभग साढ़े बाईस से तेईस मिलियन टन हम एडिबल ऑयल कंज्यूम करते हैं, वेजिटेबल वेजिटेबल ऑयल कंज्यूम करते हैं, जिसमें साढ़े तेरह से चौदह मिलियन टन तो हम सिर्फ इंपोर्ट करते हैं, बचा हुआ साढ़े आठ से नौ परसेंट नौ मिलियन टन ही हमारा डोमेस्टिक प्रोडक्शन है। तो ऐसे में हंड्रेड परसेंट रिलाई करना हमारे खुद के प्रोडक्ट्स प्रोडक्शन पे वो भी पॉसिबल नहीं है। दूसरा, Price Volatility की बात ऑलरेडी हम कर ही चुके हैं, तैंतीस रुपये बढ़ चुके हैं, ठीक है। ओवरऑल अगर देखें पिछले तीन सालों में महंगाई की अगर मार देखी जाए, ये वनस्पति तेल या फिर वेजिटेबल ऑयल की हम बात करें तो वॉलेटिलिटी, महंगाई बढ़ना कंज्यूमर के लिए भी ठीक नहीं है, और अचानक से प्राइस का राइज होना और अचानक से फॉल करना, ये भी एक जो बिजनेसमैन है, एक प्रोड्यूसर है, उसके लिए भी ठीक नहीं है। दूसरा केस अगर हम ले तो क्या महंगाई दूध में नहीं बढ़ी? पर इसका सवाल ये है कि हर साल अगर एवरेज निकाला जाए ना पिछले सात आठ सालों में, तो लगभग डेढ़ रुपया पर लीटर के हिसाब से ही दूध है वो महंगा हुआ है, जो कि बड़ा ग्रेजुअल हुआ है, इतना कोई ज़्यादा नहीं है। तो इस केस में कंज्यूमर के लिए भी प्रॉब्लम नहीं है। और दूसरी तरफ अगर हम इधर देखें सोयाबीन ऑयल की बात करें तो साठ चालीस रुपये से लेके साठ रुपये पर किलोग्राम के हिसाब से भाव बढ़े हैं, तो बहुत डिफरेंस आ जाता है। वो इतनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी नहीं रहनी चाहिए। Gradual rise is okay, abrupt rise वो देखो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है। तो कारण क्या है वो हमने ऑलरेडी देख लिए यहाँ पे, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है, गूगल ने देखो नए टूल्स लॉन्च किए हैं अभी, जिनमें मेन काम है इंक्लूजन लेकर के आना। तो यूज़ क्या किया है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0 के जो बेस हैं, that is artificial intelligence और मशीन लर्निंग, ये दो चीज़ें मेन होती हैं, ठीक है, आजकल ऑटोमेशन को इम्प्रूव करने के लिए। तो अभी लास्ट वीक की बात है जब गूगल ने अपनी एक कॉन्फ्रेंस के टाइम पे ये लॉन्च किए, और उस प्रोडक्ट का नाम क्या रखा है, ten shade monk skin tone, ठीक है। तो जो स्किन का कलर है ना, उसको सेंस करने के लिए ये स्केल तैयार की है। इसके लिए एक इंसिडेंट पहले भी आया था कि जब कोविड आउटब्रेक हुआ था तो जो ऑक्सीमीटर यूज़ होता है जिससे ब्लड में ऑक्सीजन के लेवल का पता पड़ता है, वो इस तरीके से कैलिब्रेटेड था कि वाइट स्किन जिसकी थी ना, फेयर स्किन जिसकी थी, उसके तो अच्छे से काम कर रहा था, जबकि किसी की ब्लैक स्किन थी वो अगर ऑक्सीमीटर यूज़ कर रहा था ना तो उसके काम अच्छे से नहीं कर पा रही थी वो। तो एक तरीके से आपने ब्लैक्स को एक्सक्लूड कर दिया कि वो भाई मेडिकल ट्रीटमेंट या मेडिकल फैसिलिटीज़ का फ़ायदा नहीं उठा सकते। तो ऐसे में गूगल के सामने या फिर ये जो बड़ी कंपनियां हैं इनके सामने ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि भाई कैसे भी करके आप रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, कम से कम स्किन के कलर के ऊपर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, क्योंकि मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड में आप काम कर रहे हो, मटीरियल में देखा जाए तो स्किन का कलर ही एक डिस्क्रिमिनेशन का कारण बनता है।
ठीक है, वैसे देखा जाए तो और क्लास कास्ट वो एक अलग चीज़ हो जाती है, बट हम यहाँ पर रेस की बात कर रहे हैं। तो उसको इंक्लूजन में के लिए गूगल ने ये अपना नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है। नाम समझ गए, ten shade monk skin tone scale. ठीक है, इस एमएसटी स्केल की बात करें तो इसके लिए गूगल ने क्या बोला, हम इसको इंक्लूजन को प्रमोट करने के लिए यूज़ करेंगे जिससे ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च हो। अब इसमें जो मॉन्क स्किन नाम है, मॉन्क जो नेम है वो एक स्कॉलर हैं बेसिकली हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, जिनका नाम है डॉक्टर एलिस मॉन्क। इन्होंने गूगल के साथ कोलैबोरेट करके फिर ये प्रोडक्ट तैयार किया है। टारगेट आपको समझ में आ गया कि जिनकी स्किन डार्क है उन लोगों को भी मेडिकल फैसिलिटी या कोई भी चीज़ बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के अवेलेबल रह जाए। नहीं तो स्किन के कलर को लेकर के बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ता है, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन जिसको बोलते हैं। दूसरा, कल को ना गूगल पे कोई इमेज अपलोड की जाए, उस इमेज को प्रोसेस करना हो तो वहाँ पर उस इमेज में अगर एक ब्लैक खड़ा है एक वाइट खड़ा है, तो उस केस में वहाँ पर दोनों की इमेज को प्रॉपर मैनर में एक्सेस कर पाना, उसको प्रोसेस करना वो पॉसिबल हो, तो उसके लिए बोले ये प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाला है। साथ में ये बात आ जाती है कि ग्लोबली स्किन के नाम पर बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन ऑलरेडी देखा जा चुका है, तो इसको ठीक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो एमएसटी में क्या किया जा रहा है, basically 10 different different colour tones तैयार किए गए हैं जिनमें ब्लैक टू फेयर की तरफ आप मूव कर सकते हो और उनमें से कहीं पर भी आपकी स्किन मैच कर जाती है और उन टोन में मैक्सिमम लोगों की मैचिंग हो जाएगी। और टाइम के साथ साथ में और ज़्यादा रिसर्च और डेवलपमेंट होगा तो ये जो टेन स्केल वाली जो पॉइंट है, टेन शेड्स, इसको और ज़्यादा डाइवर्सिफाई कर दिया जाएगा जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा कलर वेरिएशन के लोगों को भी कवर किया जाए। ठीक है, इसका बेनिफिट गूगल को खुद को भी होगा क्योंकि इनका कस्टमर बेस बढ़ेगा, और इसका बेनिफिट यूजर्स को भी होगा जिससे कि उनकी खुद की जो फिजिकल अपीयरेंस है उसकी वजह से उनकी जो लिमिटेशंस हैं वो ख़त्म हो पाएंगी। ठीक है, तो ऐसे में अमेरिकन डर्मेटोलॉजिस्ट, मतलब स्किन से रिलेटेड जो डॉक्टर होते हैं उनको डर्मेटोलॉजिस्ट बोलते हैं, थॉमस बी फिट्ज़पैट्रिक, उन्होंने 1975 में फिट्ज़पैट्रिक स्केल तैयार किया था और स्केल में यही था कि भाई सात ब्रॉड कलर की उन्होंने स्केल तैयार की थी कि सात अलग अलग कलर की स्किन्स होती हैं, बोले इनको हमें ध्यान में रखते हुए हमारी एक्टिविटीज़ कंडक्ट करनी चाहिए। फिर टाइम बीतता है तो इसी स्केल का यूज़ करते हुए अभी गूगल ने अपना खुद का ये टेन शेड्स वाला टेन शेड्स वाला ये कॉन्सेप्ट तैयार किया है। ठीक है, फिर बात आती है कि इसी तरीके के क्या कोई और भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं। देखो आपको पता है ना, अभी यूएसए के प्रेसिडेंट जो बाइडन है, उनसे पहले डोनाल्ड ट्रंप थे, तो उस टाइम पर ब्लैक लाइव्स मैटर प्रोटेस्ट फिर से सर रीसरफेस होता है, हाईलाइट होने लग जाता है। इसके पीछे कारण क्या था? African American individual George Floyd, उनको एक वाइट पुलिसमैन ने बहुत बुरे तरीके से मारा। एक फ़ोटो भी बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी कि जॉर्ज फ्लॉयड जो हैं वो रोड पे पड़े हुए हैं और उनके कंधे पर, उनके मतलब यहाँ पे जो ये बैकबोन है, स्पाइन वाला जो एरिया है, है ना, गर्दन के पास में, वहाँ पर जोर से पुलिस वाले ने अपना नी है, घुटना है, वो लगा रखा है, जिसकी वजह से फिर उनकी डेथ भी हो गई थी। तो ज़बरदस्त तरीके से प्रोटेस्ट हुए थे। तो ब्लैक लाइव्स मैटर वाला जो कॉन्सेप्ट है, इसमें यही था कि भाई कलर इंक्लूजन ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट किया जाए, एक्सक्लूजन ख़त्म किया जाए। दूसरा, जॉनसन एंड जॉनसन जो ब्रांड आता है उसने अपनी बैंडेड शुरू की थी। पहले आपको पता है बैंडेड का एक ही कलर आता था, एकदम फेयर, ठीक है। अब क्या है, बैंडेड के कलर वेरिएंट आते हैं, ब्लैक कलर भी आता है, डार्क ब्राउन भी आता है, अलग अलग वेरिएंट में मिल जाते हैं। तो जॉनसन एंड जॉनसन ने वो बैंडेड इसीलिए स्टार्ट की थी कि किसी को भी कलर एक्सक्लूजन का सामना ना करना पड़े। फिर बात आती है इंडिया में। इंडिया का तो सीधा सा है कि कितनी देखो ये एडवर्टीजमेंट आती है, फेयर एंड लवली आज देखो फेयर एंड ग्लो में ग्लो एंड लवली में कन्वर्ट हो चुकी है। क्योंकि फेयर का मतलब आप क्या करना चाह रहे हो, इसका मतलब ब्लैक जो इंडिविजुअल्स हैं या फिर जो जिनका रंग थोड़ा गहरा है, सांवले हैं, उन लोगों को सुंदर दिखने का कोई राइट नहीं है। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर ने अपने प्रोडक्ट का नाम ही चेंज कर दिया, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म है कि भैया आप कलरिज्म को प्रमोट कर रहे हो। सिमिलरली ऐसे ही और भी ऐसे इश्यूज़ थे जिनको advertising standard council of India ने 2014 में अभी तक देखा जाए तो बहुत ज़्यादा इश्यूज़ का सामना किया, तो गाइडलाइन इशू कर दी। तो उसी गाइडलाइन के बेसिस में फेयर एंड लवली का नाम बदल करके क्या हो गया, ग्लो एंड लवली, ठीक है, कि भाई फेयर होना ज़रूरी नहीं है, चेहरा चमकना चाहिए, वो वाली चीज़ आ गई, ठीक है। तो इस तरीके से कलर को लेकर के जो डिस्क्रिमिनेशन है उसके लिए ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है, जो कि गूगल ने अभी कल परसों रिलीज़ किया है। नाम आप देख ही लोगे, ten shade monk skin tone scale. Okay, आगे चलते हैं। फ्रंट पेज पे देखें तो फाइनली इंडिया ने थॉमस कप जीत लिया है वेस्ट इंडोनेशिया को हराते हुए, और ये पहला थॉमस कप है इंडिया के लिए। थॉमस कप आपको पता है बैडमिंटन से रिलेटेड है, और इंडियन टीम में मेन जो लीड रोल प्ले करने वाले शटलर्स हैं उनके नाम यहाँ पर हैं किदाम्बी श्रीकांत, सात्विक सात्विक साईराज, रंकी रेड्डी, चिट्टी चिराग शेट्टी, लक्ष्य सेन और एच एस प्रणॉय। इन पांचों की जो टीम ने मिलकर के किया है वो एग्जैक्टली उसी चीज़ से कंपेयर किया जा रहा है जो चीज़ क्रिकेट में 1983 में कपिल देव की लीडरशिप में हुई थी, 2001 में सौरव गांगुली की कप्तानी के टाइम पे आपको पता है फॉलो ऑन लेते हुए और ईडन गार्डन्स में हराया था ऑस्ट्रेलिया को, और जो 2007 में महेंद्र सिंह धोनी की लीडरशिप में हुआ। खैर 1983 वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 2001 वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये चीज़ें ऐसी चीज़ें हैं कि हिस्ट्री में एक बार ही होती है, जो पहली बार अभी हो चुकी है। थॉमस कप इंडिया ने इंडोनेशिया जो कि 14 बार जीत चुका था, पंद्रहवीं बार जीत पंद्रहवीं बार जीतने के लिए तैयार था, उसको हराया है इंडिया ने, ठीक है ना, फाइनल्स में। इसके आगे देखें।
और ये जो फाइनल मैच था इसमें इंडिया ने तीन जीरो से जीत हासिल की है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट अपने आप में सक्सेस आप गेन कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। बाकी तो वही चीज़ें रिपीट हो रही है कि नाइनटीन सेवेंटी वन में, नाइनटीन सेवेंटी वन से जिस तरीके से वेस्ट इंडीज़ जो ख़तरनाक टीम थी अपने आप में, उसको नाइनटीन एटी थ्री में हराया। दो हज़ार एक में कोलकाता टेस्ट जिस टाइम पे ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम को फॉलो ऑन दे करके उस फॉलो ऑन लेकर के उसको हराना, इस तरीके के काम किए गए थे। तो बोलो उन्हीं उन्हीं उसी लिस्ट में ये भी एक मेमोरी ऐड हो गई। आगे चलते हैं। फिर पेज नंबर चार पर ये न्यूज़ है जिसमें ये है कि इंडिया भी जो है वो नेपाल के साथ में अपनी कल्चरल टाइज़ को बूस्ट करने के लिए काम करने की तैयारियां कर चुका है, जिसमें हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी मोदी जी जो है वो नेपाल की विज़िट पे गए हैं। और वहाँ पर एक Indian India International Centre for Buddhist Culture and Heritage ये ओपन किया जा रहा है। इसका कंस्ट्रक्शन है ये आप देखो शुरू किया जा रहा है। और शुरू कौन कर रहा है, किसके अंडर में हो रही है, इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्फेडरेशन इंडिया, इसके द्वारा। कहाँ पर हो रहा है ये, लुम्बिनी। आपको पता है लुम्बिनी गार्डन के पास में कपिल वस्तु में ही तो जन्म हुआ था गौतम बुद्धा का, ठीक है ना। तो ये कंस्ट्रक्शन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ये साइट पे अपनी जो एक कहते हैं ना प्रेजेंस को इंश्योर करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो the construction of Indian International Centre for Buddhist circuit Buddhist culture and heritage, ये किसके द्वारा की जाएगी, ये इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्फेडरेशन इंडिया के द्वारा। तो इंडिया ऐसे में मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर में ये काम होगा। और ऐसा क्यों किया जा रहा है, क्योंकि देखो USA, China, Canada, France, Germany, Thailand और दूसरे और कंट्रीज़ हैं जिन्होंने अपने सेंटर्स ऑलरेडी लुम्बिनी नेपाल में ओपन कर रखे हैं, जिससे कि वो बुद्धिस्ट फिलोसॉफी को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट कर सकें। तो इस लाइन में हमने भी हमारा कदम आगे बढ़ा लिया है। इसके आगे चाइना भी अपनी तरफ से पूरी कोशिशें कर रहा है। आपको पता है नेपाल और चाइना की रिलेशनशिप इस टाइम पे बहुत ही गजब लेवल पे चल रही है, ठीक है। तो उस केस में पीएम मोदी जो लुम्बिनी की विज़िट करने गए हैं उसके पीछे एक ये भी है कि चाइना ने अपनी तरफ से वर्ल्ड पीस सेंटर के तौर पे लुम्बिनी को डेवलप करने के लिए अपना प्रोजेक्ट तैयार कर दिया, जिसमें तीन बिलियन डॉलर खर्च करेगा वो। साथ में चाइना और लुम्बिनी, चाइना से लुम्बिनी तक रेलवे नेटवर्क भी डेवलप करने की बात चल रही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा प्रेजेंस इंश्योर हो रही है चाइना की। तो वहाँ पर हम अगर पीछे जाएँ तो मुश्किल है। इसके अलावा हमारा ने, नेपाल के साथ में जो लिंक है वो दो तरीके से डेवलप किया जा रहा है। एक तो डेवलप किया जा रहा है बुद्धिस्ट सर्किट और एक किया जा रहा है रामायण सर्किट, ठीक है। बुद्धिस्ट सर्किट की बात करें तो गौतम बुद्धा से रिलेटेड जो भी लोकेशंस हैं, जिनमें से लुम्बिनी, कुशीनगर, बोध गया, राजगीर, नालंदा, सारनाथ, इन सबको लिंक किया जाएगा, जिससे कि कोई भी टूरिस्ट अगर आए और बुद्धिज़्म से, गौतम बुद्धा की लाइफ से रिलेटेड साइट्स को अगर विज़िट करना चाहें तो वो आसानी से विज़िट कर सकते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को प्रमोट करने की बात की जा रही है। दूसरा अगर हम देखें यहाँ पर आ, कि आ, इस प्रोजेक्ट में रामायण सर्किट है, रामायण की जो बहुत सारे किरदार हैं उनका लिंक भी आ, सीधा जाता है वहाँ से, क्योंकि यूपी से बॉर्डर शेयर होती है नेपाल की, इसलिए। ठीक है, और ये भी बताया जा रहा है कि वहाँ पर हेलीपैड क्रिएट किया जा चुका है। ठीक है, तो ऐसे में आ, आपको पता है कुशीनगर, कुशीनगर जो कि उत्तर प्रदेश में है, वहाँ पर निर्वाण हुआ था किसका, बुद्धा का। निर्वाणा मतलब आ, मतलब डेथ हुई थी जहाँ पे, राइट। फिर वहाँ से लुम्बिनी तक उन्होंने हेलीकॉप्टर लिया है, किसने, नरेंद्र मोदी जी ने। और वहाँ पर एक टेम्पल, माया देवी टेम्पल भी है, वो भी जहाँ तक है बनवाया जाएगा, तो उसका भी फाउंडेशन स्टोन है, वो भी इंडिया लगा रहा है। ठीक है, तो गौतम बुद्धा से रिलेटेड एक बार आप थोड़ा रिवाइज़ कर लेना, तमिलनाडु पब्लिकेशन की जो बुक आती है उससे कर लो, हिस्ट्री से अगर आप वैसे नॉर्मल करना चाहो अपनी आ, क्या बोलते हैं इसको, एनसीईआरटी की बुक से, तो उससे कर लो, या गूगल करके कर लो, दृष्टि या कोई बढ़िया सी कोई वेबसाइट देख करके। आगे चलते हैं, फिर हम आ गए इकोनॉमी पेज पे। देखो इरडाई ने, इरडाई मतलब हो गया कि जो रेगुलेटर है, इंश्योरेंस रेगुलेटर, उसके द्वारा ये स्टेटमेंट दी है, ये अभी गाइडलाइंस इशू की गई है कि जो बर्निंग कॉस्ट है उसको आप प्रीमियम पे ज़्यादा क्रिएट ना करो। अब बर्निंग कॉस्ट क्या होती है पहले वो समझ लो, और फिर हम समझ लेंगे कि मुद्दा क्या है। बर्निंग कॉस्ट का मतलब ये होता है कि मान लो आपने इंश्योरेंस लिया हुआ है और वो इंश्योरेंस आपने क्लेम कर लिया, और क्लेम करने के बाद में वो इंश्योरेंस कंपनियां क्या करती हैं कि क्लेम आप आपने इंश्योरेंस की प्रीमियम करा रखी थी मान लो तेरह हज़ार रुपये समथिंग की, ठीक है, और फिर आपने इंश्योरेंस क्लेम लिया तो पता पड़ा कि आपने एक लाख रुपए या दो लाख रुपए तक का इंश्योरेंस क्लेम ले लिया। अब वो एक दो लाख रुपए तक का अगर आपने ले लिया तो फिर आपको क्या कर, अब इंश्योरेंस कंपनीज क्या करती हैं कि ये जो आ, ये जो अमाउंट है, ठीक है, ये जो अमाउंट है, इस अमाउंट को फिर बाद में आप देखो कि आगे वाली जो प्रीमियम्स होंगी जो हर साल आती है, वन सेकेंड, तो ऐसे में क्लेम लिया हुआ जो अमाउंट है ना, वो क्या करते हैं कि आगे आने वाली जो प्रीमियम्स होती हैं, जो भी एनुअल बेसिस पे आप पैसे पे कर रहे हो, उन पर फिर बाद में अप्लाई कर देते हैं। तो अभी आपने तेरह हज़ार रुपये की इंश्योरेंस पॉलिसी ले रखी है प्रीमियम के हिसाब से तेरह हज़ार रुपये, ठीक है, अब आपने क्लेम कर लिया तो अब वो अमाउंट अब नेक्स्ट जो, अब जैसे ही इंश्योरेंस कराओगे ना नेक्स्ट ईयर का क्लेम लेने के बाद में, तो पता पड़ेगा कि आपको बीस हज़ार रुपये पच्चीस हज़ार रुपये देने पड़ रहे हैं। तो ये बर्निंग कॉस्ट हो गई। तो इसके लिए आर ये इरडाई जो है, insurance regulatory authority of India, इसके द्वारा अभी ये कह दिया कि ये जो बर्निंग कॉस्ट है ना, इसको आप मैंडेटेड मिनिमम रेट नहीं कर सकते हो। इसका मतलब कि भाई हम हमने क्लेम दे दिया तो अब ये जो बर्निंग कॉस्ट है इसको अब हम कंज्यूमर से ही आ, मतलब जल्दी से जल्दी है वो आ, वापस से रिकवर कर लेंगे, तो बोले ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो कंज्यूमर को रिलैक्सेशन देने के लिए ये इरडाई ने अपनी तरफ से एफर्ट लगाया है, क्योंकि आपको पता अभी कोविड के टाइम पे लोगों ने बहुत क्लेम लिया है, तो अब क्या है इंश्योरेंस का प्रीमियम महंगा पड़ रहा है उनके, तो बात तो फिर वही होगी, फिर इंश्योरेंस लेने से फ़ायदा क्या रह जाएगा कि भाई आज आपने कोई चीज़ अगर इंश्योरेंस लिया और अगर आपने महंगे इलाज के लिए इंश्योरेंस क्लेम कर दिया तो इसीलिए तो इंश्योरेंस कराया जाता है। अब आप ये कहो कि हाँ जी इंश्योरेंस क्लेम करने के लिए आपने बहुत पैसा ले लिया इंश्योरेंस कंपनी से, तो इस केस में अब आपको यहाँ पर आने वाली प्रीमियम से वो हाई देनी पड़ेगी, तो फिर इसका मतलब तो ये हो गया इंश्योरेंस लेने से फ़ायदा क्या, फिर तो हम किसी से उधार लेके ही करवा लेंगे इलाज, ठीक है। तो ये बर्निंग कॉस्ट जो है इसको रिड्यूस करने की बात बोली जा रही है, ठीक है ना। मेन मेन चीज़ ये है, ये ध्यान रख लेना बर्निंग कॉस्ट, और इरडाई के बारे में एक बार ज़रूर पढ़ लेना। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है देखो कि हम बात कर रहे थे, कल परसों हमने बात भी की थी कि रुपी डेप्रिशिएट हो रहा है तो एक्सपोर्ट राइज हो सकता है, पर यहाँ पर एक्सपर्ट्स का यहाँ पर एक रेड फ्लैग रेज हो रहा है, क्वेश्चन मार्क रेज किया जा रहा है उनके द्वारा, और उनके द्वारा क्या कहा जा रहा है कि जी क्या रुपी ही डेप्रिशिएट हो रहा है, क्या दूसरी और कोई करेंसी डेप्रिशिएट नहीं हो रही? आज अगर साउथ ईस्ट और साउथ एशिया की जो करेंसीज हैं वो डॉलर के कंपैरिजन में वो भी डेप्रिशिएट हो रही है, तो हमारे कॉम्पिटिटर भी अगर उन कॉम्पिटिटर्स की भी अगर करेंसी डेप्रिशिएट हो रही है और हमारी भी करेंसी डेप्रिशिएट हो रही है, तो हमारे एक्सपोर्ट को कहाँ बेनिफिट मिलेगा? एक्सपोर्ट को बेनिफिट तो तब मिल सकता है ना जब केवल हमारा रुपी ही डेप्रिशिएट करे, बाकी सब अप्रिशिएट करे, जिससे कि हमारा प्रोडक्ट मार्केट में सस्ता बिके। पर सवाल क्या है कि टर्की की बात कर लो, साउथ एशिया की दूसरी इकोनॉमीज़ की बात कर लो, साउथ ईस्ट एशिया की दूसरी इकोनॉमीज़ की बात कर लो, इन सब की करेंसी डॉलर के कंपैरिजन में डेप्रिशिएट कर रही है। तो डेप्रिशिएट का मतलब ये हो गया सारी करेंसीज अगर जो कॉम्पिटिटर हैं हमारे लिए उनकी अगर करेंसी डेप्रिशिएट कर रही है तो एक्सपोर्ट को बेनिफिट मिलेगा, ये बहुत दूर की बात है। दूसरी चीज़, इंपोर्ट तो बढ़ ही रहा है, इंपोर्ट हमारा महंगा पड़ जाएगा। इसका मतलब है इस टाइम पर रुपी का डेप्रिशिएट करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा नुकसान वाली बात है। भाई सीधी सी बात है, जब रुपी डेप्रिशिएट करता है ना तो एक्सपोर्ट राइज होता है, इंडिया से बाहर की चीज़, बाहर अपने आप चीज़ें बिकनी शुरू हो जाती है क्योंकि सस्ता पड़ जाता है माल खरीदने वाले के लिए। जबकि हम हमारी इंपोर्ट की बात करें तो इंपोर्ट डिपेंडेंसी हमारी कौन सी कम हो रही है, ठीक है। हम क्रूड ऑयल पे अभी भी उतना ही डिपेंड करते हैं, कोयले की बात करें तो इंपोर्ट करना पड़ रहा है आज के टाइम पे।
दूसरी तरफ बात करें और प्रोडक्ट एडिबल ऑयल्स की हमने बात की, वो भी हम इंपोर्ट करते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो इंपोर्ट है वो तो बना हुआ है, एक्सपोर्ट है वो बनने के चांसेस थोड़े कम बन रहे हैं। तो इस केस में इंपोर्ट के लिए हमें एक डॉलर के लिए पहले पचहत्तर रुपये देने होते थे, अब सतहत्तर रुपये देने पड़ेंगे या साढ़े सतहत्तर रुपये। तो अपने आप ही इंपोर्ट तो बोला महंगा हो रहा है और एक्सपोर्ट जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि डेप्रिशिएटेड रुपी है वो बेनिफिट देगा, तो बोले इस टाइम पे तो नहीं देगा, क्योंकि हमारे कॉम्पिटिटर्स की भी करेंसी डेप्रिशिएट कर रही है, तो वो भी उतना ही फ़ायदा सोच रहे हैं जितना हम सोच रहे हैं। तो कहाँ बेनिफिट होगा, उतना बेनिफिट नहीं होगा जितना सोचा हुआ है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 2021-22 की बात की जाए तो हमें ट्रेड डेफिसिट का सामना करना पड़ रहा है एक सौ बयानवे पॉइंट चार बिलियन डॉलर्स का, जो कि रिकॉर्ड है, हाईएस्ट है अभी तक का। इंपोर्ट हमने कितना किया है 2021-22 में, 610.2 बिलियन डॉलर्स का। एक्सपोर्ट कितना किया है, 417.8 बिलियन डॉलर्स का। डिफरेंस 192.4 बिलियन डॉलर्स। इसका मतलब क्या हुआ कि हम घाटे में बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो रुपी डेप्रीशिएशन से केवल हमें बेनिफिट हो सकता है एक्सपोर्ट में, पर वही चीज़ है, एक्सपोर्ट तो औरों का भी बढ़ेगा, हमारा ही नहीं बढ़ रहा है। इसका मतलब पूरा बेनिफिट इंडिया को नहीं मिलेगा, पर इम्पोर्ट जो है वो हमारे लिए महंगा हो गया, क्योंकि अब एक डॉलर के लिए हमें सतहत्तर साढ़े सतहत्तर रुपये पे करने पड़ रहे हैं। इसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो ऑलरेडी हम देख चुके हैं। और लेटेस्ट अगर देखें तो चाइना में जो लॉकडाउन लग गया वो, दूसरा कंटेनर अवेलेबल ना होना वो, सप्लाई चेन पूरी रुकी पड़ी है ग्लोबली, तो इस केस में हम हमारे एक्सपोर्ट को और अच्छे से इंश्योर नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। तो यही चीज़ है। तो यूएसए के डॉलर के राइज होने का असर बाकी करेंसीज पे भी है जो हमारे साथ कम्पीट करती हैं, ठीक है। तो एक्सपोर्ट को इतना बेनिफिट नहीं मिलेगा, जबकि इंपोर्ट हमारा बर्डनसम होने वाला है जो हो रहा है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है देखो, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने जो अपनी बास्केट है, जिसके बास्केट का मतलब जो भी करेंसीज इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के पास में आती है, इकट्ठी होती हैं, उन करेंसीज में अभी रिव्यू किया गया है वेटेज को। डॉलर और चाइना की जो युआन है इसका वेटेज तो देखो राइज हुआ है, बाकी और करेंसीज हैं वो डाउन हुई है। बेसिकली 2016 में चाइना की ये जो करेंसी है ना युआन, इसको रेमेनबी भी बोला जाता है, ठीक है ना। तो ये ऐड की गई गई थी आईएमएफ की बास्केट में। उसके बाद से अब तक ये पहली बार रिवाइज़ किया गया है वेटेज को, ठीक है ना। तो अब आप देखो आईएमएफ जो पूरी बास्केट ले लेता है, बास्केट का मतलब जिसमें मेन मेन करेंसीज डाल दी जाती हैं, उन करेंसीज के हिसाब से फिर कैलकुलेट किया जाता है और एक कॉमन करेंसी निकाल ली जाती है जिसको बोलते हैं स्पेशल ड्राइंग राइट्स। ये बेसिकली करेंसी नहीं है, पर इन सभी करेंसीज को जो वेटेज दिया हुआ है उस वेटेज के बेसिस पे कैलकुलेट किया जाता है कि हाँ आईएमएफ की ये एक करेंसी है, ठीक है। तो आईएमएफ ने अपनी तरफ से स्पेशल ड्राइंग राइट में इंटरनेशनली जो भी आईएमएफ की जो बास्केट है, करेंसी बास्केट, उसमें अलग अलग करेंसीज़ के वेटेज को रिवाइज़ किया है। उसमें यूएस का जो डॉलर है वो पहले 41.73% रोल प्ले करता था, अब उसको बढ़ा दिया गया है, 43.38% हो गया राइज। चाइना की जो युआन है उसकी बात करें तो पहले 10.92% वेटेज था, जो बढ़कर के 12.28% हो गया है। ये तो दोनों हो गए फ़ायदा उठाने वाली करेंसीज। जबकि यूरोपियन यूरो की बात करें तो पहले 30.93% था, जो घट करके 29.31% कम हुआ है। जापानीज येन जो पहले 8.33% रोल प्ले करता था एसडीआर में, वो घट करके 7.59% हो गया। ब्रिटिश पाउंड, स्टर्लिंग पाउंड, उसका वेटेज पहले 8.09% था, जो घट करके 7.44% हो गया। तो इसका मतलब क्या हो गया, डॉलर और युआन, चाइना और यूएस की करेंसी को तो वेटेज ज़्यादा मिला है, और बाकी इधर आप देख सकते हो यूरोप, इसके अलावा जापान, इसके अलावा ब्रिटेन, इसके अलावा ये बच गया, इनकी जो करेंसी की वेटेज है वो हुई है डाउन। ठीक है, और ये रिव्यू किस बेसिस पे किया जाता है, इंटरनेशनल ट्रेड, कि भाई मार्केट में किस इकोनॉमी की क्या वैल्यू है, करेंसी कितना ज़्यादा रेलेवेंट है, तो इसी बेसिस पे ये रिवीजन किए जाते हैं। तो 2016 जब रेनमिनबी को ऐड किया गया था इस बास्केट में, तब से लेकर ये पहली बार रिवीजन है जिसमें चाइना का वेटेज क्या है, बढ़ा है। और चाइना इस बात को लेकर के सक्सेसफुल भी रहा कि अपनी करेंसी को इंटरनेशनलाइज कर पाया 2016 में। और हम भी चाहते हैं कि हमारी रुपी जो करेंसी है वो इंटरनेशनलाइज हो, पर उसके लिए हमें और भी बहुत लंबी दूरी है वो तय करनी पड़ेगी, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में जब तक हम ट्रेड में अच्छा रोल नहीं करेंगे, रोल राइज नहीं करेंगे, तब तक फिर हमारी करेंसी की डिमांड कैसे बढ़ेगी। तो रेलेवेंस बनानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, दूसरी इधर अभी बातचीत चल रही है जो पार्लियामेंट्री कमिटीज़ है उनमें कि भाई क्रिप्टो करेंसी को हमें कैसे क्या रेगुलेट करना चाहिए। तो आरबीआई के ऑफिशियल ने सीधा बोल दिया कि अगर क्रिप्टो करेंसी को हम हमारे देश में अच्छे से अलाउ कर देंगे ना, तो ये मान के चलो कि हमारे देश में जितना भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती है उनमें एक बहुत बड़ा हिस्सा डॉलर की टर्म्स में होने लग जाएगा, क्योंकि क्रिप्टो करेंसीज तो वर्चुअली ऑपरेट होंगी और वर्चुअली लेन देन करने के लिए डॉलर को ही एक्सेप्ट किया जा रहा है ज़्यादा। और अगर डॉलर की एक्सेप्टेंस ज़्यादा हो गई है ना, तो फिर यूएसए का जो फेडरल रिजर्व है वो जो कुछ भी डिसाइड करेगा ना, वही चीज़ें हमारे देश की इकोनॉमी को डिसाइड करने लग जाएगी, जो कि हमारी सॉवरेनिटी के खिलाफ है। तो इस केस में सीधा सीधा लिंक ये भी है कि हम क्रिप्टो करेंसी को अलाउ करेंगे तो डॉलराइजेशन ऑफ इकोनॉमी हो जाएगा, जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा नुकसान वाली बात है। फिर एक तरीके की तो इकोनॉमिकली हम इंडिपेंडेंट नहीं रह पाएंगे, गुलाम बन के रह जाएंगे। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। आगे चलते हैं। बस इस डिस्कशन में इतना ही था। Thank you very much. आज थोड़ा हो सकता है एनर्जी लेवल डाउन हो, कोई बात नहीं, पर हमारा डिस्कशन कंप्लीट हुआ कैसे भी करके। Thank you.